Good morning students, I hope you all are well and good. I am your Punjabi teacher and today we are going to start our fifth chapter of grammar that is लगाखर. बिंदीरी वर्तो आठ लगा, कन्ना, बिहारी, ला, दुलामा, आउंकड, दुलैंकड, होडा, कन्नावडा नाल हुंदी है। मुक्ता, सिहारी, अंकड, दुलैंकड, नाल लाग दी है। मुक्ता ना बचे कोई चीन नी हुंदा, उसे तरह कक्के ते टिपी तदा कांद, गग्गे ते टिपी तदा गांद, उसे तरह ही अग्गे होर शाब्द बन देहां, संगल, डंगर, मंदर, आधी। मुक्ता दा कोई चीन नी हुंदा, ससे ते अध्दक पपा, साप, हाहे ते अध्दक थथा हाथ। उसे तरह ही लखकड, पत्चण आधी। अग्गे है बचे एथे है सिहारी, वर्ड है, गलत लिख्या होया है, इथे ओना है, सिहारी, अध्दक नाल किस तरह वर्तो हुंदी है, सिहारी रेडी हुंदी है, खबे पासी हुंदी है, ते ऊपर अध्दक लग जन्दा है। एडी नू सिहारी उत्ते अद्धक टेंका इट उसे तरह ही अग्ये होर शब्द बनाएगे हान एक निकर किकर निच्छ आदी उसे तरह ही और अंकड़ दि वर्तों दसिया गया है कि अंकड़ नाल अद्धक किस तरह लगदा है जो कि पंजापी वीच अंग्रेज जी दे कई शब्दानु जदो गुर्मकी लुपी वीच लिख्या जान्दा है ताकी हुन्दा है कि दुलावा जो हन अद्दक लगा खर्दी वर्तो कर लई जान्दी है अग्ये है बच्चे आर्थपेद आर्थपेद बारे समझना बहुत ही जिरूरी है ये लिखदे समय चोटिया चोट अगल्नावल्तियान देन दी विशेश लोड है जिमें जित्थे बिंदी दी लोड है उत्थे बिंदी ना पाउनी परन्तु जित्थे लोड नहीं उत्थे एमें ही पादेन ये बच्चे बहुत त्यान रखना पैंदा है इसे तरह होर लगाकरा दी जरूरत दी था नहीं प्रम्जन जोग है कि बिंदी टिपी अद्दक दी वर्तों सही जगा ना करन नाल अर्थां विच फर्क पय जानदा है। यही दर्साया गया है कि अर्थां वीच फार्क पाव अर्थपेद कीमें पैंदा है इत्थों बचे थोनों कलियर हो जावेगा कि किस तरह आर्थपेद असी कार सकते हां जी में आदर आदर दा मीनिंग हुंदा बचे मान हमेशा बड़ियां दा आदर करो आदर लिख दे आदर बण जावेगा उसे तरह गग्ये नू कन्ना गा गादा मीन जुन्दा गवना जे होने थे असी बिंदी पाद ये ताप की बण जावेगा गा गादा मतलब है जानवर ससे नू कन्ना गगा साग साग मीन सबजी ससे नू कन्ना उते टिपी गगा साग ए बण जानदी है नकल उसे तरह ही बचे बिंदी टिपी दा दिया रखना बहुत जरूरी है कियोंकि इस नाल शाब्द दा आर्थड़दा हैगा उहो बदल जानदा है अगे है टिपी दी वर्तोना अर्थपेद कि में है कि राराग गा राग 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 दा मीन चुन्दा नास जे होनसी उपर टिपी बाद ये ता की बन जाएगा राग मैं तो इवर्तो वाकफा जे रांग दा वापा मीनिंग बना ये ता रांगा दे ना उस दी वोटी रांग दी काली है उनुसे तरह पपे दे अदख जज़ा पज ये ते अदख पाया है ता पज दा की मतला बन गया बहाना उन तुहाड़ा कोई पाज नहीं चलेगा उन जे पपा पेदे टिपपी जज़ा पांज ये पांज बना बाण जाएगा ये बन जेगा गिनती उसे कोल पांज कमी जाहान इसे तरह ही बच्चे होर विया पानू साद सांद मींज ओजार साद मींज बुला हस मींज हसना हन्स मीन पंची सत मींज दुखी संत मींज सादू ये बच्चे लग लग अर्थपेद हो जान दे हन जे ये यसी बिंदी टिपपी दी दुर वर्तो कर लेगे उसे तरह अधग दी वर्तो ना अर्थपेद अधग भी सानू देखके पाना चाहिएदा है जे ये ये सी सदी सद्धी बन जाएगा सद्धी मेंज हुंदा बलावना सद्धी ना बुलाई मैं लाड़े दी ताई उसे तरह ही अग्गे बच्चे सुख अपानू अधग दी वर्तो लेड़ी है गिया किमे करनी है उस बारे दस्या गया है उसे तरह ही तुसी त्यान रखना है कि बिंदी टिपई यते अधग दी कित्थे कित्थे वर्तों होनी है जे यसी दी दूर वर्तों कर लेंदे हा ता उस जड़ा वाक है लड़ा वर्ड है उस दा लड़ा अर्थ है उखो बदल जानदा है उसे नोसी अर्थपेद केंदे हा उन मैं तुछ याद रखन जो गलांद सांगी तुसी अपने दिमाग विच रखनी हान पहला कि लगाखर शावद लग अखर दा मेल है लग प्लस अखर दा मेल है ता हम जुड़के की बन जानदा है लगाखर दूजा लगाखरां दे चिन्ना दास तंतर रूफ विच कोई अर्थ नहीं होनदा तीजा पंजाबी विच त यहां जदो अवाज नू दूरा प्रगड करना होवे ता अद्धक दिवर्तों कीती जानदी है उन तुसी इस पाठ नू दो बरी पढ़ना है जो अपना पंजमा पाठ है लगाखर इसनू दो बरी पढ़ना है क्योंकि दो बरी पढ़के ही तुसी इस दी बैक एक्सरइज स्वालव कर सकोगे यह बच्छे जो पूरी जो एक्सराइज है तुसी स्वालव करनी है बोकुते इस जो प्रशन उत्रा नू तुसी अपनी नोट बोक दे विच नोट करना है so thank you so much बच्छे we will meet in the next class thank you so much have a nice day